मेरे प्यारे भारत वासियों आप सभी को गंतंतर दिवस की बहुत-बहुत शुब कामनाएं एवन बधाई सुदंतता हासिल करने से पहले हमारे देश पर बाहर के लोगों ने बहुत सालों तक राज किया और इन सालों में इन लोगों ने हमारे समाज का, हमारे विश्वास का, हमारे कल्चर का, हमारी संस्कृती का, हमारी भारतियता का शोशन किया हमारी एकता में फूट डाली, हमारी राष्ट संपति को लूटा और फिर बहुत सालों के अंतक प्रियासों के बाद लाखों लोगों के बलिदानों के बाद हमने आजादी पाई राज के दिन हमारा देश एक बहुत बड़ा गंतंतर बना इन पिछले सत्तर सालों में हमारे बुजर्गों ने और हम सब ने मिलकर भारत वर्ष को आज विश्व का एक बहुत ही सशक्त और अग्रिम राष्ट बनाने में कामियाबी हासिल किये है और भारत को यहां तक पहुँचाने में करोडों लोगों का खून और पसीना बहा है हम सबने अलग-अलग विचारों के होते हुए अलग-अलग धर्मों के होते हुए भी हमारे देश को एक जुट होने में बहुत मेहनत की है बहुत मुश्किल से हम सब ने भारतियता के जो मोती चिन भिन हो गए थे उन सब को इकटा करके एक माला जिसे हम हिंडिया, हिंदुस्तान या भारत कहते हैं उसमें पिरोया है इन मोतियों का इस माला में बना रहना बहुत जरूरी है ये बिखर गए तो हम सब बिखर जाएंगे और हम बिखर गए तो हम सब की ताकत खत्म हो जाएगे भारत है तो हम हैं इसलिए हम उन सभी तत्वों का पूरे जोर से विलोद करेंगे जो हमारी अखंड़ता पर हमला करने की कोशिश करेंगे और फिर दोस्तों अभी तो हमने शुरुवात की है तो एक बार फिर से आप सब को गंतंतर दिवस की बहुत-बहुत बधाई Happy Republic Day, भारत माता की जै, जै हिंद मेरे प्यारे भारत वासियों आप सबी को गंतंतर दिवस की बहुत-बहुत शुब कामनाएं, एवन बधाई सुदंतता हासिल करने से पहले हमारे देश पर बाहर के लोगों ने बहुत सालों तक राज किया और इन सालों में इन लोगों ने हमारे समाज का, हमारे विश्वास का, हमारे कल्चर का, हमारी संस्कृती का, हमारी भारतियता का शोशन किया हमारी एकता में फूट डाली, हमारी राष्ट संपति को लूटा और फिर बहुत सालों के अंतक प्रियासों के बाद लाखों लोगों के बलिदानों के बाद हमने आजादी पाई राज के दिन हमारा देश एक बहुत बड़ा गंतंतर बना इन पिछले सत्तर सालों में हमारे बुजर्गों ने और हम सब ने मिलकर भारत वर्ष को आज विश्व का एक बहुत ही सशक्त और अग्रिम राष्ट बनाने में कामियाबी हासिल किये है और भारत को यहां तक पहुँचाने में करोडों लोगों का खून और पसीना बहा है हम सबने अलग-अलग विचारों के होते हुए अलग-अलग धर्मों के होते हुए भी हमारे देश को एक जुट होने में बहुत मेहनत की है बहुत मुश्किल से हम सबने भारतियता के जो मोती चिन भिन हो गए थे उन सब को इखटा करके एक माला जिसे हम हिंडिया, हिंदुस्तान या भारत कहते हैं उसमें पिरोया है इन मोतियों का इस माला में बना रहना बहुत जरूरी है ये बिखर गए तो हम सब बिखर जाएंगे और हम बिखर गए तो हम सब की ताकत खत्म हो जाएगे भारत है तो हम है इसलिए हम उन सभी तत्वों का पूरे जोर से विलोद करेंगे जो हमारी अखंड़ता पर हमला करने की कोशिश करेंगे और फिर दोस्तों अभी तो हमने शुरुवात की है तो एक बार फिर से आप सब को गंतंतर दिवस की बहुत-बहुत बधाई भारत माता की जय जय हिंद